को बता दें, खंडवा लोकसभा उपचुनाव को टाल दिया गया है। कोरोना महामारी को देखते हुए ये फैसला लिया गया। चुनाव आयोग ने कोरोना महामारी के चलते फैसला लिया कि खंडवा लोकसभा उपचुनाव को टाल दिया गया है। तो चुनाव आयोग ने ये फैसला लिया है, कोरोना महामारी के मद्देनजर ये बड़ा फैसला लिया गया है। तो खंडवा लोकसभा उपचुनाव को टाल दिया गया है। जिस तरह से आंकड़े लगातार सामने आ रहे हैं और चुनावी राज्यों में भी आंकड़े बढ़े थे, जिसके बाद निंदा हुई थी चुनाव आयोग की, लेकिन यहां पर एक अहम फैसला और बड़ा फैसला लिया है चुनाव आयोग ने, खंडवा लोकसभा उपचुनाव को टाला है। तो ये आपको दिखा रहे हैं, भारतीय चुनाव आयोग ने ये फैसला लिया है। प्रेस नोट जारी किया जिसके माध्यम से ये सूचना दी। देश में कोरोना की दूसरी लहर थमने का नाम नहीं ले रही है। इस बीच केंद्र सरकार ने इसकी तीसरी लहर के बारे में चेतावनी दी है। सरकार के principal scientific adviser Vijay Raghavan का कहना है कि कोरोना की तीसरी लहर भी जरूर आएगी। वायरस का संक्रमण अपने सबसे ऊंचे लेवल पर है। अब ये तय नहीं है कि ये कब आएगी और कितनी खतरनाक होगी, लेकिन हमें नई लहर के लिए तैयार रहना होगा। राघवन बुधवार को कोरोना की स्थिति पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल रहे थे। तो राघवन के मुताबिक इन्फेक्शन के बाद शरीर में सक्रिय हुए एंटीबॉडीज और वैक्सीनेशन के बाद पैदा हुई इम्यूनिटी के बाद भी खतरा मौजूद रहेगा। कोरोना अपना रूप बदलेगा, हमें इसकी तैयारी करनी होगी और वैक्सीन को भी अपडेट करने की ज़रूरत होगी। राघवन ने कहा कि कोरोना की पहली लहर दो फैक्टर की वजह से कम हुई है। जिन लोगों को इन्फेक्शन हुआ उनमें इम्यूनिटी भी डेवलप हुई और मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग सहित बचाव के जो भी कदम उठाए गए उससे संक्रमण फैलना कम हुआ। बचाव के कदमों में ढिलाई बरती तो संक्रमण फैलना फिर शुरू हुआ।